नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड द्वारा एनटीपीसी सीबीटी वन का जो एग्ज़ाम हुआ है और जिन भी छात्रों ने सीबीटी वन का एग्ज़ाम दिया है उन सभी के लिए यहाँ पे एग्ज़ाम फीस रिफंड का लिंक जो है ओपन किया गया है। तो आप जो है बैंक अकाउंट की डिटेल जो है एडिट करके और अपना एग्ज़ाम फीस रिफंड पा सकते हैं, यानी फीस वापस पा सकते हैं। तो सीबीटी वन का जिन भी छात्रों ने एग्ज़ाम दिया है उन सभी के लिए ये बैंक अकाउंट डिटेल अपडेट करने का लास्ट चांस है। यहाँ पे आप बैंक अकाउंट जो है अपना अपडेट करते हैं तो आपको यहाँ पे फीस रिफंड मिल जाएगा। तो पीडीएफ के माध्यम से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हम आपको यहाँ पे बताना चाहेंगे। Government of Madhya Pradesh, ministry of railway, railway recruitment board द्वारा यहाँ पे जो है नोटिस जारी किया गया है, जिसमें रिफंड एग्ज़ाम फीस के बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है। तो जिन भी छात्रों ने या जिन भी आवेदकों ने अपने फॉर्म भरते समय अपना जो बैंक अकाउंट है या बैंक पासबुक ऐड कराई है या उसमें कुछ मिस्टेक है तो आप जो है उसे अपडेट कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं। आपका जो फीस है, जो एग्ज़ाम फीस है, वो आपका डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में रिफंड किया जाएगा। तो इसकी जो लिंक है वो ओपन कर दी गई है। यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे कि आप कब से कब तक आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो आवेदन है वो स्टार्ट हो चुके हैं, इसकी लिंक जो है आज ओपन कर दी गई है। तो यहाँ पे आप आवेदन जो है 31 अगस्त 2021 तक कर पाएंगे। 31 अगस्त 2021 के बाद आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। आप यहाँ पे आप अकाउंट ओपन कर सक अकाउंट अपडेट कर सकते हैं और अकाउंट में अगर कोई मिस्टेक है या किसी दूसरे कैंडिडेट का अकाउंट आपके फॉर्म में लिंक है तो उसे हटाकर आप जो है अपना खुद का पर्सनल बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हैं और उसमें जो है अपना फीस रिफंड पा सकते हैं। तो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप कैसे कर पाएंगे, तो यहाँ पे आप लिंक देख सकते हैं। इस लिंक की डायरेक्ट जो है लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट आप यहाँ पहुँच सकते हैं। यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख जाता है। सबसे पहले यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपके पास एडमिट कार्ड यानी रोल नंबर होना अनिवार्य है। तो यहाँ पे आपको roll number, date of birth और जो आपने मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी ऐड कराई थी फॉर्म भरते समय उस पर OTP आएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बता दें, अगर आपके पास रोल नंबर नहीं है तो आप यहाँ से रोल नंबर फॉरगेट भी कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं फॉरगेट रोल नंबर के ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक पेज ओपन होता है। तो यहाँ पे पेज ओपन होने के बाद फॉरगेट रोल रोल नंबर का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे आपको अपना रजिस्टर्ड नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालनी है। तो यहाँ पे आप जो है रजिस्टर्ड नंबर डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और कैप्चा कोड डालने के बाद सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है यहाँ पे एक रोल नंबर आपको मिल जाएगा। और रोल नंबर के बाद अगर आपके पास एडमिट कार्ड रखा रखा हुआ है तो आप जो है डायरेक्ट ही यहाँ पर रोल नंबर डाल सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आप जो है कैलेंडर का उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर OTP आएगा या ईमेल आईडी पर भी देख सकते हैं। ईमेल पे OTP डालने के बाद आपको जो है यहाँ पे कैप्चा कोड लिखना है और लॉगिन बटन के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो आपका जो फॉर्म है, जो इन्फॉर्मेशन है वो खुल के आ जाएगी। वहाँ पे आपको अपना पासबुक से पूरी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे फिल करनी है और इसके बाद आप जो है अपना आवेदन करके अपना फ़ीस रिफंड पा सकते हैं। तो आप अपने फॉर्म में सबसे पहले चेक कर लें, अगर आपके फॉर्म में किसी दूसरे कैंडिडेट्स की डिटेल डाली गई है या कहीं भी आपने फॉर्म अप्लाई किया है और उसने स्वयं अपनी इन्फॉर्मेशन डाली है तो आप उसे चेंज कर सकते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन से भी उसे चेंज कर पाएंगे।